हेलो फ्रेंड कैसे हैं आप ये डेंगु दिव सा बदल लारे काड़ने लियाए हाँ पुर्ण नाकपुर में डेंगु दिव साजरा के लिया जातों सब्सक्राइब लारे में डेंगु बाबत माईती सब्सक्राइब लोकाना दिन्या थे था है कि अध्यू काई से अच्छा होगा डेंगु यह ऐसी बिमारी है कि जो एडिज मचर की लार्वी इस से एक काटने से चार पास दिन में बराबर डेंगु होता है कि डेंगु रोकने के लिए कि पपई अनार की भी एपरुड हप्ते में एक बार खाये भी तो भी डेंगु से जो प्लेटलेस कम हुई है वह बढ़ जाती है हमारे पास में मिलती है तब सभी लोगों ने आकर यह गपी बिज़ेश पूरे नाखपुर शहर में चल रहा है यह पूरे नाखपुर शहर में यह अभियान चालू है अभी मगर हम जोन क्रमांग साथ के कर्माचारी है और यह डेंगु के लहरी पूरे संपुर्णा जोन में जोन क्रमांग साथ में हम घुमा रहे हैं लोगों को डेंगू के बारे में जागरूत कर रह है माहित दे रहे यह डेंगू कैसे होता किस मच्छर से होता है किस मच्छर के लारवी से होता है वह मच्छर एडी जी जिपता है मचर की मादी काटने से 14 दिन में बराबर डिंगू हो जाता है इसे लिए तुरंथ उसको उस समय की भी अनार पापाई अगर खिलाई तो यह बिमारी के जो प्लेटलेस कम होती है यह बढ़ जाती है अब है अब है अभी जो यह एलर्जी की जो बीमारी हो रही है लोग पेसंट जाता एलर्जी के हो रहे है यह लगे इस तो यह जो भूरी है यह दुप के कारण होती है यह डिंगू से उसका कोई लिए नहीं है दन्दवाद सर जाग रुपता आप यहन के लिए आपको बहुत बहुत दन्दवाद दन्दवाद करेंगा आप बहुत अच्छा दाप बहुत हैं कोई भी बुखार आने के बाद जल्द से जल्द नज्दीक के अस्पिताल में जाकर खून की जांचत मक्चरों की रुपनां के लिए पानी में चांदों तयार नहीं होना चारिए इसका ख्याल रखी है उसके जरीए ये मक्चर प्यार होकर आपके देखतीकों काथ्यों से हमारी बोटो भी लेंदो लाँ है इसलिए अच्छे पानी का ही इस्किमाल करना ज़रूरी है प्रुमाहस्तर पाड़ी का लाख फूर आरोग्य विभार देंको बुखार प्रतिरोध और नियंत्रन बुखार के लक्षट अचानक बुखार आकर तेजी से बढ़ता है आखों के पीछे दर्द एवन आखों की हल्चन बढ़ती है नसे और जोडों में जाधा दर्द होना संपूर्ण शरीर पर लाख रंकी पूंसिया आती है मडम देन मडम का गई का है